हेलो गाईज, वेलकम टू मैं चैनल और आज मैं आपके साथ गोलगप्पे का खट्टा मीठा और तीखे पानी की रेस्पी शेयर करें। बिल्कुल ठेले वाला टेस्ट आने वाला है और बनाना तो बिल्कुल आसान है। तो आप इस रेस्पी को ट्राय करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना बोले। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे तीखा पानी और इसके लिए लेंगे एक ग्रैंडिंग जार और इसमें डालेंगे वन कफ फ्रेस हरा धनिया। धनी को अच्छे तरह से दोले और दोने के बाद इसमें एड़ करें। साथी इसमें एड़ करेंगे हाफ कफ पो देने के पत्ते। छैसे साथ मैं इसमें डाल रहे हूं हरी मिच्ची। और तीन छोटे टुकडे लिए मैंने अद रखके। थोड़ा सा इसमें डाल देंगे पानी। और अब हम इसे बिल्कुल बारिक पीस लेंगे। पीसने के बाद अब हम लेंगे एक बॉल और इसमें मैंने लगा लिए चलनी। और इसमें हम अपना पेश्ट डाल देंगे। उसी मिक्सी जार में थोड़ा तर डाल लिए मैंने ठंडा पानी और अच्छी तरह से इसमें दो के इसमें एड़ करेंगे। और अब इसे अच्छी तरह से चलनी में से चान लिए। मैं इस पानी को चान के बना दे हूँ अगर आप चाहे तो बिना चानी भी इसमाल कर सकते हैं। और यह देखिए मैंने इस तरह से इसमें थोड़े बहुत रेस से हैं उसे में अलग कर दूँगे। चान्ने के बाद अब हमीस में डाल देंगे थंदा पानी, साथीसमें डाल देंगे 1 dell फोर्ट टीस्पून डाल देंगे समें हेंग, half टीस्पून चाट मसाला और अब हम इसमें डालेंगे half निम्बू का रस और अब इसमें डालेंगे रायता बुंदी अच्छे से कर लेंगे इसे mix और ये लेजे हमारा तीखा पानी बनके हो गया तयार तो आप इसे एक बर टेश्ट कर लें अगर इसमें तोड़ा सा मसाला कुछ भी कम लगे तो आप इसमें एड़ करें और बिल्कुल परफेक्ट हमारा ठेली वाला तीखा पानी बनके तयार हो है तीखा पानी बनाने के बाद अब हम बनाएंगे खटा मिठा पानी तो इसके लिए लेंगे half cup इमली इमली को डाले एक बोल में और इसमें डाल देंगे कूण गणा पानी इमली को 20 मिनट के लिए अच्छी तरह से भीगने दे और ये लिजी 20 मिनट हो चुक है 20 मिनट में अच्छी तरह से हमारी इमली फूल चुक है तो अब हमें इसका निकालना है पल्प तो अब हम लेंगे एक ग्रैंडिंग जार और इसमें डालेंगे भीगे हुई इमली और अच्छी तरह से पीस ले और अब हम लेंगे एक बोल और इसमें लगा लेंगे चलनी इमली के पल्प को अब हम इसमें से चान लेंगे चलनी में से बिल्कुल अच्छी तरह से इसका पल्ब निकाल ले और ये देखे बिल्कुल अच्छी तरह से इसे चाल ले ये थोड़े बहुत इसके रेस से है तो उसे कर देंगे हम अलगे और ये इमली का पल्ब निकल के हो गया तयार गुड पिंगलने के बाद हम गैस का फ्लेम करेंगे हाई और हाई फ्लेम पर एक मिनाड के लिए अची तरह से सिह उबाल ले एक मिनाट उबालनी के बाद अब हम इसमें ऍहनी आड़ करेंगे मसाले और मसालों में आड़ कर रHam cushion काला नमक हाफ टीश्पून सफेद नमक हाफ टीश्पून ढाल देंगे इसमें लाल मिटची पावडर दोपिंचेज इसमें डालेंगे हेंग हाफ टी स्पून भुना हुआ जीरा पौडर मसाली डालने के बाद गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे अब हम इसे 1-5 मिनार के लिए चलाते हुए अच्छे तरह से पकाएंगे लगादार इस तरह से इसे चलाते हुए पकाए मीठे पाने में अगर आपको मीठा ज्यादा पसंद है तो आप इसमें थोड़ी सी एड़ कर सकते है चीनी या फिर आप गुड की क्वांटरटी थोड़ी सी बढ़ा दे और ये देखी मैंने इसे एक से एड़ मिनार के लिए चलाते हुए पका लिया तो आप इसकी थिकनेस देख सकते है बिल्कुल परफेक्ट हमारी खट्टी मीठी चट्नी बनके हो गए तयार तो अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे ओफे और इसे होने देंगे अच्छी तरह से ठंडा चट्नी ठंडी होने के बाद मैंने इसे डाल लिया एक बोल में और अब हम लेंगे एक बोल और इसमें डालेंगे हाफ कप इमले वाली चट्नी साथी इसमें डाल देंगे ठंडा पानी मसाले हमने पहले इसमें डाल दिये थे तो अब हम मसाले कुछ भी इसमें नहीं डालेंगे और अच्छी तरह से कर लेंगे इसे मिक्स से और अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से रायते वाली बुंदी और ये लिजी हमारा खट्टा मिठा पानी भी बनके हो गये तैयार है ना पिल्कुल सिंपल इसे बनाना तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें और मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आपको इस रेसिपी कैसे लगे अगर आप मेरे चैनल पर न्यों है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजी ताकि आने वाली हर न्यू उडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपकी पास आए नेक्स्ट रूडियो में फिल्म लेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर